नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रदीप है। Pradeep official 87 channel में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको ये वीवो का जो 1811 मॉडल है, इसमें pattern lock लगा हुआ है। तो ये Qualcomm cpu है, ये मीडियाटेक cpu नहीं है। तो आज मैं इसे edl point टच करके कैसे सिर्फ एक क्लिक में ही इसका pattern unlock करूँगा प्लस frp unlock करूँगा। तो सिर्फ एक क्लिक में ही इसका पैटर्न frp दोनों अनलॉक हो जाएगा। तो इसके लिए पहले सबसे पहले इस मोबाइल को ओपन करना पड़ेगा, इसका बैक पैनल निकालना पड़ेगा। बैक पैनल निकालने के बाद इसको पीसी के द्वारा कनेक्ट करना पड़ेगा। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना और घंटे वाले आइकन को दबा देना, क्योंकि मैं प्रतिदिन एक वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ। तो चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अपने फ़ोन को हम स्विच ऑफ कर लेते हैं। स्विच ऑफ करने के बाद सीधा अपने कंप्यूटर पे चलते हैं। तो सबसे पहले इसका बैक पैनल हम निकाल लेंगे, फ़ोन को स्विच ऑफ करेंगे। स्विच ऑफ करने के बाद सीधा अपने कंप्यूटर पर चलते हैं। हम अपने कंप्यूटर पे आ चुके हैं।
अल्टीमेट क्यूसीफायर टूल को ओपन कर लेते हैं।
जैसे कुछ इस तरह का ओपन हो जाएगा तो रीड एंड टूल्स पे जाएंगे और नीचे अपना मॉडल वीवो सेलेक्ट करेंगे। वीवो सेलेक्ट करने के बाद इस साइड आएंगे, यहाँ पे अपना वीवो का vivo y91 मॉडल को चूज करेंगे। हम यहाँ पे vivo y91 मॉडल को चूज करेंगे, Vivo F S and F R P पे क्लिक कर देंगे। जैसे यस या नो में मांगा तो यस कर देंगे। इतना करने के बाद हम अपने फ़ोन को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपको मैं बताता हूँ कौन से edl point टच करने हैं और फ़ोन आपको कनेक्ट करना है। तो चलते हैं, अब ले चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन की तरफ। तो हम अपने मोबाइल को ओपन कर चुके हैं। जो ये मेन पत्ता के पास आपको दिखा दें, वो जो हम बैटरी कनेक्टर हटा दें, पहले ये जो दो edl point आपको दिखा दे रहे हैं मेन का पत्ते के पास, इन दोनों को हम जैसे ही टच करेंगे चिमटी से, और जैसे ही टच करेंगे वैसे ये फ़ोन मेटा मोड में कनेक्ट हो जाएगा और सिस्टम से फॉर्मेट होने लगेगा। तो हम आपको दिखा दे रहे हैं, जैसे कनेक्ट करते हैं वैसे फ़ोन यहाँ से, तो ये देख सकते हैं फ़ोन हमारा कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पर स्टेट रीसेट होना शुरू हो चुका है। इसमें थोड़ा वक्त लगता है, ये सेट आपका रीसेट हो रहा है, देख लीजिए। थोड़ा इंतज़ार के वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो यहाँ देख सकते हैं फ़ोन रीसेट होना स्टार्ट हो चुका है।
कुछ ही सेकंड में ये रीसेट होगा। देखिए ये फॉर्मेटिंग यूज़र डाटा लिख के आ रहा है और रीसेट frp lock, मतलब इसमें दोनों आपका फ़ोन भी फॉर्मेट हो जाएगा और frp lock भी फॉर्मेट हो जाएगी। तो ये आपका फ़ोन फॉर्मेट हो चुका है। तो मैं डाटा केबल निकाल के आपको दिखा देता हूँ। पहले बैटरी कनेक्टर को मैं पुट करूँगा, फिर आपको दिखाता हूँ। तो जैसे ही मैं फ़ोन को ऑन करता हूँ तो हमारा फ़ोन ऑन हो जाएगा। थोड़ा मैं चेक करा देता हूँ आपको, वीडियो पूरा देख लें, आपको कोई भी एरर नहीं आएगी। ये फ़ोन ऑन हो रहा है। ऑन होने में थोड़ा समय लगता है, दो से पाँच मिनट लगता है, तो आप घबराइए नहीं। ये एक बार ऑन होके दोबारा फिर से ऑन होगा, फिर ऑफ होगा। अभी आपको मैं देखा फिर ऑफ होगा और फिर ये ऑन होगा। अब जैसे ही ऑन होगा तो ये देखो वाइपिंग डाटा शुरू हो चुका है। ये वाइप डाटा शुरू होकर थोड़ी देर लेगा, इसमें समय थोड़ा समय लेगा। देख लीजिए ये चल रहा है वाइपिंग डाटा। तो कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप नहीं घबराइए, आपका फ़ोन कहीं नहीं अटकेगा। तो इसमें थोड़ा समय लग रहा है। तो देख सकते हैं ये वाइपिंग डाटा फेल है, लेकिन उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक बार और वाइपिंग डाटा कर लीजिए, वाइप डाटा। ये अगर फिर भी फेल आता है तो कोई दिक्कत नहीं, आपका फ़ोन रीसेट हो चुका है, आप नेक्स्ट कर सकते हैं, स्टार्ट कर सकते हैं। और स्टार्ट होने में ये कम से कम दो से पाँच मिनट समय लगेगा। और जैसे ही ये रिस्टार्ट होगा तो आप देख लीजिए, थोड़ा इसमें समय ले रहा है, कोई दिक्कत नहीं, इसलिए वीडियो हमने आगे बढ़ा दी है ताकि आपको ज़्यादा इंतज़ार ना करना पड़े, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी बन जाती। तो ये जैसे ही खुलेगा तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देख लीजिए, कुछ इस तरह का बन के आएगा। तो सिस्टम सेटअप सिस्टम कर लेते हैं, फिर नेक्स्ट करते हैं, फिर नेक्स्ट करते हैं, पूरा सेटअप कर लेते हैं। आपका फ़ोन फॉर्मेट हो चुका है, प्लस frp भी फॉर्मेट हो चुकी है, उसकी कोई टेंशन नहीं, frp और फ़ोन दोनों हट चुके हैं। तो देख सकते हैं सेट ऑन हो रहा है। थोड़ा सेटअप करने में कोई प्रॉब्लम नहीं, आप कर सकते हैं, तो नॉर्मल चीज़ है, हर कोई कर लेता है। ये देख लीजिए आपका सेट ऑन हो चुका है। तो आपको मैं इसका मॉडल दिखा देता हूँ, कौन सा मॉडल था ये, क्योंकि ये मीडियाटेक cpu नहीं था। आप लोग परेशान होते होंगे कि कनेक्ट करते डेटा नहीं कनेक्ट होता, तो वीवो अठारह ग्यारह है।
वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। जय हिंद, जय भारत।